अगर आपके विद्यालय में भी अर्धवार्षिक परीक्षाएँ आने वाली हैं और आप लोग पेपर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ यहाँ पर मैं लेकर आता हूँ हर बार की तरह, आज इस पेपर के माध्यम से आप लोगों के हाफेली की जो तैयारी मैं कराने जा रहा हूँ उसको आप लोगों को समझने के लिए ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कक्षा दस टेंथ क्लास की अर्धवार्षिक परीक्षा हाफ ईयरली एग्जामिनेशन, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के जो यहाँ पर जो क्वेश्चन रखे गए हैं, ध्यान से समझिएगा। लिखा है सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर सेक्शन ए में, जो कि पार्ट वन फिजिक्स का, इसमें जो पहला क्वेश्चन लिखा, which one of the following materials can not be use to make a lens. देखिए लेंस बनाने के लिए इनमें से कौन सा उपयुक्त नहीं है या फिर प्रयोग में नहीं लाया जा सकता। चार ऑप्शन है, जल है, कांच है, प्लास्टिक है, मिट्टी है। तो लेंस की तरह बिहेव नहीं कर सकता इन चारों में से कौन सा है, ये आपको बताना है। उम्मीद करता हूँ आप लोग इसको अच्छे से कर लोगे। अगला क्वेश्चन बी है, which of the following lenses would you prefer to use while reading small letters found in a dictionary. तो यहाँ पर जो क्वेश्चन कह रहा है उसको ध्यानपूर्वक समझिएगा। किसी शब्द को उसमें पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप किन निम्नलिखित में से कौन सा लेंस पसंद करोगे। चार ऑप्शन है। पहले ऑप्शन में लिखा है a convex lens of focal length 50 centimetre. Second option है a concave lens of focal length 50 centimetre. Third option a convex lens of focal length 5 centimetre and the last one is a concave lens of focal length 5 centimetre. देखिए आप लोगों ने जब कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस पढ़ा होगा तो आप लोगों ने उसका डाइवर्जिंग और कन्वर्जिंग जो जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है वो जरूर पढ़ा होगा। तो कौन सा डाइवर्जिंग लेंस है, कौन सा कन्वर्जिंग लेंस है, इसको जरूर पढ़िएगा। जब आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आपको उत्तर बनाना, बताना बिल्कुल आसान हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स, क्वेश्चन नंबर वन का सी देख लेते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है तीन। लिखा है the change in focal length of an eye lens is caused by the action of the. ठीक है, हमने क्या देखा कि नेत्र लेंस की जो फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है वो किसके द्वारा परिवर्तन आ सकता है। ये चार ऑप्शन है, प्यूपिल है, रेटिना है, सिलियरी मसल है या फिर आइरिस है। तो चार ऑप्शन में देख ध्यान से समझिएगा, अगर किसी का उत्तर यहाँ पर टिक लगा तो आप लोग उसको बिल्कुल मत समझिएगा, तो अपना उत्तर स्वयं दीजिएगा। कभी-कभी क्वेश्चन यहाँ टिक लगे गलत है, मोस्टली गलत हो जाते हैं। तो क्या आंसर सही होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ कमेंट करके। तो the change in focal length of an eye lens is caused by the action of, चार ऑप्शन स्क्रीन पर दिख गए होंगे आप लोगों को। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन डी है, which of the following terms does not represent electrical power in a circuit. तो इलेक्ट्रिकल पावर सर्किट किसी भी जो टर्म में जो है नहीं प्रदर्शित कर रहा, डज नॉट रिप्रेजेंट, तो आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन है यहाँ पर आपकी स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, I square R, I R square और वी आई और वी स्क्वायर अपॉन आर। तो इनमें से कोई एक ही ऑप्शन क्या है गलत होगा, तीन ऑप्शन सही होंगे क्योंकि आप लोगों को डज नॉट रिप्रेजेंट वाला उत्तर देना है।
अगला क्वेश्चन है the magnification produce by a plane mirror is plus one. इसका मतलब क्या हुआ आपको ये बताना है। प्लस वन का मतलब क्या हुआ, किसी भी magnification produce by a plane mirror और प्लस वन है तो इसका मतलब क्या हुआ ये बताना है। अगला क्वेश्चन सेकंड का बी देखते हैं क्या है। What is the relation between focal length and radius of curvature. तो याद करिए आर और एफ में संबंध बताना है, रिलेशनशिप बतानी है। उसके बाद जो क्वेश्चन यहाँ पर सी है उसमें आप लोगों से पूछा गया है what happens to the image distance in the eye when we increase the distance of an object from the eye. अगर डिस्टेंस को बढ़ाते जाते हैं, ठीक है, इमेज डिस्टेंस पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये आपको बताना है। ठीक, क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन कह रहा है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसके अथवा में भी आप लोगों को मिलेगा। A person needs a lens of power minus five point five D, dioptre है यहाँ पर डी का मतलब, for correcting his distant vision. अगर उसको आंखों में कोई समस्या है तो उसकी विजन को दूर करने के लिए तो लेंस की पावर जो दे दी गई है यहाँ पर इतनी है। For correcting his near vision he need a lens of power plus one point five D. What is the focal length of the lens required for correction या करेक्टिंग। आप लोगों को डिस्टेंस विजन बताना है और नियर विजन दोनों ही साथ में बताने हैं। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन जो अथवा में आया है उसको भी देख लेते हैं। दोनों ही न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चन है, आप लोगों को कोई एक ही करना है, ध्यान से समझ लीजिए। तो यहाँ पर जो है लिखा a an object five centimetre in a length placed रखा जाता है, इज अ डिस्टेंस लगभग दूरी है बीस सेंटीमीटर की in front of a convex mirror. ठीक है, क्लियर हो गया, यहाँ तो मामला सब कुछ क्लियर है। कॉन्वेक्स मिरर है और बीस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है कोई ऑब्जेक्ट पाँच सेंटीमीटर की लेंथ के लेंथ का। Mirror of radius of curvature तीस सेंटीमीटर का रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया है। Find the position of an image और उसका नेचर और साइज भी आपको बताना है। अगला क्वेश्चन जो आपको करना ही करना है, कंपलसरी है, उसका भी एक ऑप्शनल यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, उसको भी मैं ध्यानपूर्वक बता देता हूँ आप लोगों को। अगर if an object is place between optical centre and focus of the convex lens, ध्यान समझ लीजिएगा, लेंस में ध्यान से समझिएगा, मिरर में ध्यान समझिएगा। यहाँ पर लेंस की बात हो रही है, convex lens that make the ray diagram to show the image formation, also write about image nature. और आखिरी क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, प्रकाश के अपवर्तन के नियम से क्या तात्पर्य है, what do you mean by law of refraction of light. तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर what do you mean by law of refraction of light, ये आप लोग समझ गए होंगे, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, आप आराम से कर लीजिएगा। रिफ्रैक्शन की बात हो रही है मतलब स्नेल्स लॉ थोड़ा समझा सकते हैं आप लोग। अगला question what is mean by myopia. देखिए मायोपिया के जो अन्य नाम है, कभी-कभी बोर्ड में भी क्वेश्चन अलग से आ सकता है। मायोपिया आप लोग नियर साइटेडनेस भी कह सकते हैं और शॉर्ट साइटेडनेस भी इसको कह सकते हो। How to fix the refraction, how to fix this rectification of myopia, किस प्रकार इसको जो है सही कर सकते हैं, करेक्शन आप लोगों को बताना है। अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है तो आप लोग यहाँ पर दूसरे क्वेश्चन को भी कर सकते हो। यानी कि what is mean by power of accommodation of the eye and colour blindness, मतलब आपको अथवा वाले दो क्वेश्चन करने पड़ेंगे अगर पहला का उत्तर आपको नहीं पता है।
तो कौन कौन से दो क्वेश्चन आप लोगों को करने पड़ेंगे? तो पहला तो power of accommodation of an eye, ये आप लोगों को बताना है। उसके बाद बी में भी तीन सब सेक्शन है, इसको भी करना पड़ेगा, मतलब प्रेसबायोपिया भी आप लोगों को बताना है, least distance of the distinct vision ये भी बताना है, और लास्ट में मिरर फार्मूला भी बताना है। आप लोगों को क्वेश्चन बड़ा लग रहा हो लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। उम्मीद है आप लोग सेक्शन ए जो कि फिजिक्स का है सारे जो है उत्तर जरूर दोगे। और अब मैं बताने जा रहा हूँ पार्ट बी मतलब केमिस्ट्री का। यहाँ पर मैं सोल्यूशन के सोल्यूशन तो नहीं बताऊँगा, आप लोग पेपर ही बता रहा हूँ। अगर आप लोगों को नीड है सोल्यूशन की तो मैं जल्द ही आप लोगों को सोल्यूशन भी प्रोवाइड करा सकता हूँ। पहले आप लोग क्वेश्चन पेपर अच्छे से समझ लीजिए। क्वेश्चन कह रहा है केमिस्ट्री में पहला question is the pH value of pure water. देखिए प्योर वाटर की अगर क्वेश्चन कह रहा है कि प्योर वाटर का पीएच वैल्यू कितनी हो सकती है, तो यहाँ पर देखिए पहली चीज़ तो ये समझ लीजिए, ये जो उत्तर लगे हैं ये यहाँ पर ध्यान बिल्कुल मत दीजिएगा, जिसका प्रश्न पत्र है उसने काफ़ी कुछ गड़बड़ कर रखा है। तो पीएच ऑफ प्योर वाटर जाहिर सी बात है, हम लोगों ने क्या पढ़ा था, पीएच स्केल पढ़ा था। पीएच स्केल में यहाँ पर क्या नंबर पे न्यूट्रल आता है, सेवन। जी हाँ, सेवन ही इसका उत्तर, क्योंकि प्योर वाटर हमेशा प्योर होता है, इसका मतलब कोई भी मिनरल्स नहीं होते, ना एसिडिक होगा ना इसमें बेसिक होगा, तो ये सीधे न्यूट्रल होता है, सेवन ही इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है केमिकल फार्मूला ऑफ जो लेड नाइट्रेट का केमिकल फार्मूला होता है। तो लेड की बात हो रही है तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेड की बात होती है तो यहाँ पर लेड का सिंबल जरूर आएगा पीबी, और नाइट्रेट के आप लोग जो है एनओ थ्री कर सकते हो और इससे आपको वैलेंसी से आप लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से फार्मूला तैयार भी कर सकते हो। अगला क्वेश्चन कह रहा है is the coinage metal, इनमें से कौन सा एक कॉइनेज मेटल है? देखिए सिल्वर और गोल्ड तो बिल्कुल नहीं होता, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। अब इनमें से कौन सा है ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बताएँ। अगला देखते हैं is the pH value of pure water, ये क्लियर हो गया। Chemical formula of lead nitrate ये भी क्लियर हो गया है। अब कॉइनेज मेटल क्या होते हैं ये भी मैंने आप लोगों को बता रखा है पहले से। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या कह रहा है, इसको देख लेते हैं। टमाटर के रस का पीएच मान लिखिए। देखिए जाहिर सी बात है टमाटर जो होता है ऑक्सैलिक एसिड होता है, एसिड होता है, तो उसका पीएच वैल्यू आप लोगों ने अपनी किताब में ध्यान से समझिए, मैं बताता हूँ कहाँ पे है। सेकंड चैप्टर में अगर आपकी एच एम पब्लिकेशन की किताब है तो आप लोग सेकंड चैप्टर में एसिड बेस एंड सॉल्ट वाले चैप्टर में जाइएगा। जब आप लोग एसिड पढ़ रहे होगे तो एसिड की केमिकल प्रॉपर्टीज़ जब खत्म हुई होगी तो वहाँ पर सम कॉमन ऑर्गेनिक एसिड्स दिए होंगे, उसी में आप लोग कई अन्य अन्य तरह के एसिड्स पढ़ सकते हो। ठीक है, क्लियर समझ में आ गया। आगे देखते हैं खाने वाला सोडा, इसके दो उपयोग लिखिए, write the two uses of baking soda. और ये तो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा लॉन्ग में, बेकिंग सोडा को बनाने की विधि और ये फिर उसके केमिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला के साथ सब कुछ पढ़ रखा होगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र, इसकी ये बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन पूछ रहा है, आप लोगों से बनाने का मेथड नहीं पूछ रहा, आप लोगों से सिर्फ यूजेस पूछ रहा है, यहाँ तक कि फार्मूला भी नहीं पूछ रहा है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का यहाँ पर, यहाँ पर आप लोगों से फार्मूला पूछा, लेकिन उसके ऊपर वाले में सिर्फ दो उपयोग ही बताने हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, ये थोड़ा सा लॉन्ग में है, ध्यान समझिएगा, लॉन्ग क्वेश्चन अच्छे से दीजिएगा। दो क्वेश्चन यहाँ पे लॉन्ग में आए हैं, आपको ये करना है। पहला, write the chemical name, formula बताना है ब्लीचिंग पाउडर का, और रिप्रेजेंट करना है मेथड एंड इट्स यूजेस, मतलब ये लॉन्ग क्वेश्चन में इस तरह से क्वेश्चन आएगा। अगला question, what are the exothermic and endothermic reaction, give the examples. तो एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक बताते समय आप लोग जरूर याद करिएगा। एक्सो का मतलब होता है एग्जिट ऑफ हीट, मतलब एग्जिस्टेंस, मतलब यहाँ पर हीट क्या है, निकल रही है, एग्जिट हो रही है, बाहर निकल रही है हीट, ठीक है। जब हीट बाहर निकलती है तब यहाँ पर कौन सी केमिकल रिएक्शन कहलाएगी, आप लोगों को याद होगा, रेस्पिरेशन आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। जबकि एंडोथर्मिक में हीट एब्जॉर्ब होती है, मतलब फोटोसिंथेसिस को मान सकते हैं कि आप लोग एक एंडोथर्मिक रिएक्शन हो सकती है वो। अगला क्वेश्चन कह रहा है एट्थ क्वेश्चन, यहाँ पर ये भी लॉन्ग क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। डिस्क्राइब द केमिकल रिएक्शन, देखिए डिस्क्राइब द केमिकल रिएक्शन होती क्या है। देखिए केमिकल रिएक्शन एक रिप्रेजेंटेशन ऑफ केमिकल इक्वेशन का होता है, जिसमें क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड पे जो है रिएक्टेंट्स होते हैं और राइट हैंड साइड पे प्रोडक्ट बनते हैं। मतलब रिएक्शंस क्या होती हैं, ये एक तरह की प्रोसेस होगी इन विच रिएक्टेंट्स क्या करेंगे, कंबाइन विद ईच अदर, या फिर ब्रेक डाउन, टूटते भी हैं, जुड़ते भी हैं और कुछ ना कुछ नया पदार्थ बनाते भी हैं, ठीक है। तो कर लोगे, उम्मीद है आप लोग, और with the help of some common examples जरूर दीजिएगा। अगला ये यहाँ पूछा गया, इसको मैं बता देता हूँ, ध्यान से समझ लीजिए। Write the methods of make, write the method of making baking soda and its property and also its uses. तो बेकिंग सोडा अच्छे से पढ़ के जाइएगा, ये क्वेश्चन जरूर आ रहा है। ब्लीचिंग पाउडर जरूर पढ़ के जाइए, क्वेश्चन जरूर आता है। अब जो मैं बताने जा रहा हूँ वो सेक्शन सी है, मतलब कि बायोलॉजी पोर्शन है, मेरा खुद का पढ़ाया हुआ ये बायोलॉजी तो पोर्शन मैं ही सबसे ज़्यादा देखता हूँ। उम्मीद है आप लोगों को बायो में कहीं भी कोई रिलेटेड समस्या, अगर कोई भी समस्या आती है, छोटी से बड़ी कोई भी समस्या आती है तो आप लोग कभी पूछ सकते हैं। वैसे केमिस्ट्री भी पूछ सकते हैं, फिजिक्स भी पूछ सकते हैं, मैं बताने के लिए तैयार रहता हूँ हमेशा। पहला question, the kidney in human being are the part of which system. देखिए रेस्पिरेशन तो बिल्कुल नहीं हो सकता, आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। न्यूट्रिशन में क्या होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। ट्रांसपोर्टेशन में ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ा था। रेस्पिरेशन में रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा था जिसमें लंग्स वगैरह थे, ठीक है, नॉस्ट्रिल थी, उसके बाद नासल पैसेज था। इस तरह से आप लोगों ने सीक्वेंस ऑर्डर पढ़ा था। Excretion is the correct option of the given question, मतलब इसमें यहाँ पर जो किडनी है वो फिल्ट्रेशन में सहायता करता है और वेस्ट मटेरियल बाहर निकालने में सहायता करता है, ठीक है। इस तरह से आप लोग पढ़ सकते हो। अगला क्वेश्चन द जाइलम. देखिए जा से जल, जा से जाइलम होता है, क्या होता है, जा से जल और जा से जाइलम, ऐसे आप लोग पढ़ सकते हैं, जा से जल और जा से जाइलम। तो क्लियर याद रहेगा, जब जा से जल हो जाएगा तो एकदम एग्जैक्ट क्लियर आपके दिमाग में बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। देखिए अब जो क्वेश्चन पूछ रहा है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है, male reproductive organ human being में कौन सा होता है, ओवरी तो बिल्कुल नहीं हो सकती है और यूट्रस भी नहीं बिल्कुल हो सकता। Testis is the right answer, ठीक है, वन पेयर टेस्टिस होती है। अगला question, what is the percentage of methane gas in biogas. तो मीथेन का परसेंटेज बायोगैस में बताना कितना होता है। यहाँ पर ध्यान मत दीजिएगा किसी भी उत्तर जो टिक लगे हैं, बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, आप अपना उत्तर स्वयं बताइए। अगला क्वेश्चन है जो टेंथ का ए है, what is the role of saliva in the digestion of food. देखिए सलाइवा की अगर हम लोग बात करेंगे, सलाइवरी जो ग्लैंड होती है, three pair salivary gland secrete saliva, ठीक है, कहाँ पर होती है, माउथ में हो, ठीक है, ये तो आप लोगों ने पढ़ा रखा होगा।
तीन पेयर या पैरोटिड होती है, सब मैक्सिलरी, सबलिंगुअल, ये आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। अब सिक्रीशन क्या होता है? सलाइवरी एमाइलेज एंजाइम सिक्रेट होता है और ये एक्ट करता है कार्बोहाइड्रेट में, ठीक है। इसका तो यहाँ तक क्लियर हो गया। एक्ट करेगा किस पर, किसको पाचन करेगा? कार्बोहाइड्रेट को पाचन करेगा। और इसी वजह से रोटी जो खाते समय हमको मीठी लगती है due to presence of saliva. और सलाइवा में किसकी उपस्थिति के कारण होती है? एमाइलेज एंजाइम के कारण। कर सकते हैं आप लोग, समझ गए होंगे क्वेश्चन, आसानी से कर सकते हैं। अगला है describe the double circulatory system या double circulation of blood in human being में, वाई नेसेसरी, आवश्यक क्यों होता है? देखिए इसका मैंने लॉन्ग फॉर्म में अच्छे से आंसर बता रखा है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म बता देता हूँ। आप लोगों को पता है ये हमारे लंग्स जो होते हैं ये ऑक्सीजन क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं और हमारे हार्ट को क्या पहुँचाते हैं, ब्लड पहुँचाते हैं। कैसा ब्लड पहुँचाते हैं? प्योर ब्लड पहुँचाते हैं। और कहाँ पहुँचता है? देखिए जब आप लोग ब्लड सर्कुलेशन डायग्राम बनाए, ध्यान से समझिए नंबर कहाँ चले जाते हैं। राइट और लेफ्ट जो पार्ट होते हैं वो आप लोग उल्टा लिख देते हो, ठीक है। जो हमको डायग्राम में लेफ्ट दिख रहा है, ध्यान समझिएगा, जो लेफ्ट दिख रहा है वो लेफ्ट नहीं होता, वो क्या होता है, राइट होता है। और जो यहाँ पर राइट दिख रहा है वो क्या होगा, लेफ्ट होगा। पहले तो ये समझ समझ लीजिए, कभी गलत हो ही नहीं सकते आप लोग। अब ए पहले आता है तो इसका मतलब ऑरिकल वाला ऊपर लिखना है और वेंट्रिकल वाला नीचे लिख देना है, इतना करना है आप लोगों को। तो ब्लड सबसे पहले कहाँ पहुँच रहा, यहाँ पहुँच रहा, मतलब लेफ्ट ऑरिकल में पहुँचेगा। फिर कहाँ पहुँचेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुँचेगा। फिर with the help of aorta, aorta की सहायता से कहाँ पहुंचेगा, बॉडी पार्ट्स में पहुंचेगा, मतलब सभी सेल्स तक ऑक्सीजन पहुंच जाएगी। अब ऑक्सीजन का यूटिलाइज, मतलब ऑक्सीजन को यूज कर लिया गया, अब उसके बाद वेस्ट मटेरियल बाहर निकल जाएगा in the form of carbon dioxide. उसके बाद कहाँ पहुंचेगा, देखिए उसके बाद राइट ऑरिकल में वेस्ट वाला भाग पहुंचेगा, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचता है राइट ऑरिकल में। फिर राइट ऑरिकल से वेंट्रिकल में जाता है और वेंट्रिकल से कहाँ पहुंचेगा, लंग्स में पहुंचेगा विद the help of कौन सी वेन. अब देखिए वेन की बात नहीं होगी यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर पल्मोनरी आर्टरी हेल्पफुल होगी यहाँ पर। वैसे नॉर्मली आर्टरीज में प्योर ब्लड होता है, जबकि पल्मोनरी आर्टरी में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो यहाँ पर आप लोगों ने थोड़ा सा समझ लिया होगा, मैं ज़्यादा डिटेल में समझा नहीं रहा हूँ क्योंकि मैंने काफ़ी कुछ समझा रखा है, आप लोगों ने अच्छे से तैयार भी कर रखा होगा। अगला question, describe the law of dominance only with the help of linear diagram. देखिए एक्सप्लेन करना है फर्स्ट लॉ ऑफ जो इनहेरिटेंस का था मेंडल्स का, जिसमें मेंडल ने कहा था सभी पौधे कैसे थे, टॉल थे, करके देख लीजिए चाहे कैपिटल टी कैपिटल टी का क्रॉस कराइए स्मॉल टी स्मॉल टी से, तो पहला पौधा भी कैसा था, कैपिटल टी स्मॉल टी मतलब टॉल था। दूसरा पौधा भी कैसा था, कैपिटल टी स्मॉल टी, ये भी कैसा था, टॉल था। तीसरा पौधा भी कैसा था, टॉल था। And the last plant also tall. देखिए ये भी कैसा निकला, टॉल ही निकला, मतलब ऑल प्लांट्स आर टॉल, यही तो डोमिनेंट कहलाता है। सभी डोमिनेंट क्या कहलाएंगे, टॉल ही तो कहलाएंगे भाई। टॉल का रेसेसिव क्या होगा, ड्रॉप होगा, यहाँ पर ड्रॉप कोई बन नहीं रहा, सभी तो टॉल हैं। बस यही कहने का मतलब है कि लॉ ऑफ डोमिनेंस को अच्छे से पढ़ के जाइए, इसका लाइन डायग्राम समझिए और इसको समझाते हुए आप लोग मोनोहाइब्रिड क्रॉस को अच्छे से पढ़ जरूर लीजिए, कभी कभी क्वेश्चन मोनोहाइब्रिड से आ सकता है।
अगला क्वेश्चन कह रहा है what are the temporary methods of family planning. देखिए टेम्परेरी मेथड्स क्या होते हैं फैमिली प्लानिंग के, आप लोगों ने बैरियर मेथड पढ़ा होगा, सर्जिकल मेथड पढ़ा होगा, इसी तरह से काफ़ी कुछ आप लोगों ने सीख रखा होगा। इस क्वेश्चन से आप लोग अच्छे से कवर कर सकते हो। ये क्वेश्चन अगर आता है बोर्ड में तो आप लोग काफ़ी डिटेल में भी इसको अच्छे से समझा सकते हो। टेम्परेरी मेथड में जैसे आप लोग कोऑपरेटिव्स, आई you C डीज़ कई तरह के पढ़े होंगे, उसको आप लोग कर सकते हो। कई तरह की दवाइयाँ होती हैं, उसको आप लोग पढ़ सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप लोग इसमें बता सकते हो। उम्मीद है आप लोग क्वेश्चन समझ गए होंगे, कर भी लोगे आप। उसके बाद write the difference between nuclear fission and nuclear fusion, अब माफ़ कीजिएगा nuclear fusion and nuclear fission. जब हाइड्रोजन बम और एटम बम की बारी आएगी बनाने के लिए तब आप लोग इसी का इस्तेमाल करोगे, तो इनमें अंतर तो पता ही होना चाहिए, अंतर जरूर पढ़ लें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन जो कि लास्ट है, और इस क्वेश्चन में आप लोगों से क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में, लॉन्ग क्वेश्चन में, describe the male reproductive system of man with suitable diagram. देखिए मेल मोस्टली आता है लेकिन फीमेल ज़्यादातर पूछा जाता है, इसलिए आप लोग दोनों तैयार तैयार करके जाइए। अगला जो पॉलिनेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है ये अच्छे से पढ़ लीजिए, चाहे वो सेल्फ हो, चाहे क्रॉस हो, चाहे उसके एडवांटेजेस हो, चाहे उसके डिसएडवांटेजेस हो, भले ही उसके एजेंट से ही क्यों ना हो, पढ़ जी पढ़ लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर पूछा जाएगा। आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, और वीडियो आप लोग लाइक नहीं लाइक नहीं करते हो तो ये थोड़ा सा ख़राब लगता है, लाइक जरूर कीजिए। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, उन बच्चों तक जरूर ये वीडियो पहुंचाएँ जो क्लास टेन की तैयारी इसी साल से कर रहे हैं और थोड़ा सा लेट हो गए अपनी पढ़ाई को लेकर। हाफ ईयरली एग्जाम के इस पेपर से उनको काफ़ी कुछ हेल्प मिलने वाला है, तो शेयर जरूर करें। Thanks for watching this video.